कि जिसा कि आज से भी चैनल वाले जो बच्चे थे उनका जो जारी कर दिया गया था जो अलोट्मेंट था ओके और उनकी रेंग भी रिलीज कर दी गई थी आज थोड़ा सा चेंजिस देखने को मिला जिससे कि कश्मेरी माइगरेंट के जो बच्चे थे वह 3500 से डारेक्ट ल इतना ज्यादा डिफ्रेंस पहले नहीं आ रहा था ओके यह एस्टी में तो ज्यादा कोई डिफ्रेंस नहीं आया पहले एटलिस 15-16 पर ही थे और 17 पर पहुंचे हैं ओके यह जो है सी केटेग्री वाले हैं यह भी इतना ही नो जार कुछ पे थे 10,000 पर पहुंचे हैं ओके OBC वाले जो कंडिटेट थे वह जो है एटलिस्ट किते पहते 42 पह थे 4800 पर पहुंच गये ज्यादा कुछ इसमें भी नहीं आया ओके देन जंदल के टिक्री के जो बच्चे थे वह 1902,000 पह थे और 22 पहुंच गए ओके तो अब भी बहुत सारे बच्चों की क्वारी यह कि बया किया यह फाइनल राउंड था क्या इसके बाद को और भी होगा तो यह इसके बाद जो और भी राम्ड होने हैं ठीक है और जब जब जो एसइवी का चैनल है ओके देन इसकी जो लास डेट है जो एड़मिशन की है तक है आपको जो प्रोंच 529 अवंबर तक देन आपक से एट लिस्ट दो दिसंबर को साइध अलोटमेंट आ जाना चीए ओके इस्पोर्ट राउंड का देन उसके लिए आपको एट लिस्ट तीन चार तारिक टका टाइम दिया जाएगा फीस का ओके तो यह अरब ज्यादा टाइम नहीं लिगेगा आइटिंक कि दो अलोटमेंट और आने चीए वेयवंचे फिक हैं एक तो कंफरम है यह तो और याएगा ऐगाboards कखेथ सेते हैं फिकार दो यह यह रांट आप सक्क्ति हो कि डू राउंड आने के था सक्षेज है ओक है ऐए और डम छान्सेत आतर डेलांप आप जिस्टे आपे रेंकिंग बास चेक्क कर सकते हो अभी जो यह तो यार अभी भोती नीचे चल रही है और S केक्री आप मान सेक्टे तो तक तो जाएगी जाएगी और जो स्टी के टेग्री माइगरेंट तो ओल्मोस्ट बच्चे कवर हो चुके यहां कश्मेरी माइगरेंट ज्यादा से ज्यादा भी जा सकता है ठीक है तो आप दस्त यही सिच्वेशन चल रही है यार भी ठीक है तो जंदल केटिग्री वालों पर भी भहती धिमी स्पीड है जंदल पर जो है ऐसे भी चैनल में तो ठीक है स्टुडेंट्स केवपी बाई का जो राउंड है पांच वा राउंड आ चुका है अभी एक राउंड औ यहीं का एक राउंड और भी आ सकता है ठीक है स्टुडेंट्स वैसे लिखावा है तो है फाइनल राउंड तो हो भी सकता है मैं भी बट जिस प्रकार से सीटें बच्ची होई है यार तो मुलब होना तो नहीं चाहिए फाइनल राउंड ओके तो जो भी सीट्स है के वपी खतम होगे वर यह तोड़ा ऐसी सी बीधियो इसके बाद दोनों के बाद में खतम होगा जैसे यह एडवांस की दोनों के बाद बचाल यहा when माल सकते हो यह पिर जिसका 37, 38, 39, 40 भी माल सकते हो इतने मक्स तक है तो वह अटलिस जब तक स्पोर्ट राउंड कंप्लीट नहीं हो जाता जब तक यह नोर्टिपिकेशन नहीं आ जाता कि ओल राउंड आज कंप्लीट ओल एडिमिशन आर प्लोज्ट ओके तब तक तो यार पार्टिसपेट कोई भी होप अगार ना कोई तब तक जिन बचों के 37, 37, 49, 40 तक नंबर है एक 60 में से तब तक तो लड़े जब तक कि यह बच्चे नहीं जो टीचर लोग है यहां कि जो टीम है जो जेक है आइसर जेक वो तब तक यह कंफर्म नहीं कर देता कि कि ओल्मोस एडमिशन क्लोज ओल एडमिशन सार क्लोज फिनिश खथम ब्लास्ट तब तक तो कोई भी कुछ भी एक्षण ना ले तो रही बात बच्चे को रेंग ठीक टाक है प्राइवेट कोलेज वाले प्रेशान करें कि जल्दी से जल्दी सीनेट लोग बना सीट बुक ह हो जाएगी बाद में एडमिशन नहीं लेंगे तो यह एक लाग डेड़ लाग रुपए तक का मामला है वह तो अगर बैसे बात की जाए जो भी बड़े-बड़े प्राइवेट को लिजे जाए स्पेशली मेडिकल स्टूडेंस के लिए तो यह पांच-छे तिन तक का ले क्या करते हैं अगर आपका एकजाम सेमेस्टर एकजाम अगर 15 दिन बाद भी है ना तो भी वह आपको सीट दे देंगे कि ले लो बच्चे सीट ले लो ठीक है तो वह कुछ भी कर सकते हैं तो उनके चक्कर में थोड़ा सा ना पड़े ठीक है उनके पास सीटें रहती है वैसे अगर नहीं भी रहती है तो वह बड़ा भी देते हैं तो यहार वैसे उनके पास सीटें रहती है क्योंकि इंडिया के अंदर 99 परसेंट बचें मिटिल ग्लास पेमिली से हैं और वह सेमेस्टर की फीस दो लाग डेड़ लाग रुपे नहीं दे सकते तो उनके पास वह सारे प्राइवेट कोलेजेज हैं नाम तो नहीं ले सकते जो भी बड़े कोलेजेज है तो बहुत सारे बचों को यह परेशा नहीं हो रही है कि यहां पर एगर सीट मिल गई तो वह लोग रिफंड नहीं करेंगे हैं हमारा फिस्ट इंट्रेस्ट आइसर ही है और यहां अगर नहीं मिलता है तो देन हम फर्दर जो उसके अंदर जा सकते हैं अगर हमने वहां पर एक लाग डिलाग पे कर दिया तो वह लोग रिफंड नहीं करेंगे और आइसर की पीस नॉर्मल नहीं है और हम एक मिडिल क्लाश पेमिली से बिलों करते हैं फाइनेंचियल नहीं हों जाते हैं तो यहां प्राइवेट में थोड़ा सा वेट कर लें जब तक स्पोर्ट रावंड खतम नहीं हो जाते उसके बाद आप जितना फेडल लाग दो लग प्राइवेट वाले लेते उसके अंद़र आप दे सकते हो लेकिन अजब तक अगर आपकी ठीक है अच्छी फेकल्टी आइसर बेरंपूर के अंदर केंपस बन चुका है रनिंग में चल रहा है तो कोई बुराई नहीं है किसे भी यूट्यूबर की बातों में आके अपनी एक अपना एक जो लाइफ है आपको एक अपोर्शूनिटी मिली है उसको ना कोई कि बहुत सारे बचों के यहीं क्वारियारी थी भही आईसर बेरंपूर में लेने से तो अच्छा है कि हम प्राइवेट कॉलेज में ले ले भाई आईसर बेरंपूर के अंदर क्या प्रोब्लम है प्रोब्लम है यहीं की आईसर बेरंपूर मिल रहा है क्यों क्योंकि बहुत सारे बचों के मेंटलेटी यहीं होगी का इसकासर बेरंपूर अच्छा नहीं है क्योंकि कि वह कम मादा पर में बच्छे इंदर चश्रूर सीट करें बहुत सारे बच्चे हैं आईसर बेरंपूर के जो कि आप YouTube अगरा पर सर्च कर सकते हैं LinkedIn पर सर्च कर सकते हैं उनसे वेरी गुड परचुनुटी ओके देन आसर सारी अच्छे हैं खिसी में अगर आपको मिल रहा है तो फिस जरूर पे करें और दर्ट लिए आप जा सकते हैं विजट कर सकते हैं देख सकते हैं कोई मनाई नहीं है कोविड सब्सक्राइब क्थम हो चुका है अगर तुम्हें मिल रहा है तो जरूर ले बहुत सारे चोटा सा प्रोब्लम बस यह है लेंग्वेज का क्योंकि वह उडिशा के अंदर है तो लेकिन हां वहां पे तुमको कोई तमिल वमिल कुछ नहीं बोलने माला तिक है सारे इंगलिस के अंदर बोलते हैं और बच्चे जो पंजाबी है रियान भी है ओके गुजराती है सब कुछ सारे बच्चे होते हैं वहां पे तो ऐसा कोई इस्यू नहीं कि आपको लेंग्वेज का प्रोब्लम आएगा अगर आपका स्मेर से हो अगर आप उरिशा से हो तिक है अगर आपको मिल रहा है तो जरूर ले ओके ठीक है स्टुडेंट्स होगे थैंक्यू सो मच्छेव नाच दे बाबाद